मुझे बेहद खुशी है कि हमारे विधानसभा के परिसर में अग्रवाल जयंती इस तरह से मनाई जाने लगी है। ये एक अच्छी प्रथा है जो शुरू हुई है और हर साल इसी तरह से अग्रवाल अग्रसेन जयंती हम लोग यहाँ पे विधानसभा के परिसर में मनाया करेंगे। दोस्तों, कहा जाता है कि अग्रवाल समाज के लोग व्यापार और इंडस्ट्री बिजनेस का काम करते हैं। ये एक आम धारणा है, लेकिन हकीकत यह है कि अग्रवाल समाज ने हर क्षेत्र के अंदर, चाहे वो आर्ट एंड कल्चर हो, चाहे वो थिएटर हो, चाहे वो म्यूज़िक हो, चाहे वो बिजनेस हो, चाहे वो प्रोफेशन हो, चाहे राजनीति हो, हर क्षेत्र के अंदर आपको अग्रवाल समाज के लोग सबसे आगे मिलेंगे। हर क्षेत्र के अंदर नाम कमाया अग्रवाल समाज ने और पूरी दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया में कहीं चले जाओ, पूरी दुनिया के अंदर आपको अग्रवाल समाज के लोग सबसे आगे मिलते हैं। एक तरफ अग्रवाल समाज के लोगों ने मेहनत करके, खून पसीना बहा के, अपने दिमाग का इस्तेमाल करके पैसा कमाया, तो दूसरी तरफ दूसरे हाथ से धर्म का काम करने में भी कभी पीछे नहीं हटे। जब जब समाज को या देश को किसी भी चीज की जरूरत हुई, अपने तन मन धन से अग्रवाल समाज ने देश के लिए और समाज के लिए हर कुर्बानी देने के लिए तैयार रहा है अग्रवाल समाज। पिछले दिनों डेढ़ साल कोरोना ने पूरी दुनिया के, कोरोना महामारी पूरी दुनिया के अंदर फैली हुई है, इसकी वजह से सब लोगों को नुकसान हुआ है। क्योंकि मैं खुद अग्रवाल समाज से आता हूं, तो मेरे रिश्तेदार, फैमिली के लोग, उनसे काफ़ी बातचीत जब होती है, आम अग्रवाल समाज के लोगों से बातचीत होती है, बिजनेस के लोगों से बातचीत होती है, तो इस दौरान काफ़ी नुकसान हुआ है लोगों को। एक तरफ लोगों के रोजगार चले गए, तो दूसरी तरफ कई फैक्ट्रियां बंद हो गई, प्रोडक्शन कम हो गई, सेल्स कम हो गई, व्यापार में नुकसान हो रहा है, काफ़ी नुकसान हुआ है। लेकिन इसके बावजूद भी अग्रवाल समाज के लोगों का दिल छोटा नहीं हुआ। जहां भी जरूरत पड़ी, जब भी जरूरत पड़ी, किसी भी व्यक्ति को जो जरूरत में था, चाहे कितना भी नुकसान हुआ हो, लोगों ने अपना दिल खोल के दान किया। इस बात का सबसे बड़ा गवाह मैं हूं। और खासकर अप्रैल के महीने में अभी जब सबसे ज्यादा इतनी ज्यादा विपदा आ गई थी, कुछ रात तो ऐसी थी जो हमारे लिए इमोशनली बड़ी चैलेंजिंग हो गई थी। इतना ज्यादा फैल गया था कोरोना, इतना ज्यादा फैल गया था, कोई भी हेल्थ सिस्टम इतनी बड़ी आपदा को एड्रेस नहीं कर सकता, चाहे कितना भी शानदार हो। अमेरिका फेल हो गया, लंदन फेल हो गया, सारे बड़े बड़े सिस्टम फेल हो गए। तो कुछ चीज, कुछ दिन ऐसे थे जब बहुत ज्यादा हमें तकलीफ हुई थी, हम बड़े अपने आप को लाचार महसूस कर रहे थे कई बार। लेकिन उस वक्त हम लोगों ने, मैंने, मेरे मंत्रियों ने, मेरे विधायकों ने जब भी किसी को भी फोन उठा के मदद मांगी, किसी ने भी मदद करने से मना नहीं किया हम लोगों को। हमें ऑक्सीजन की जरूरत थी, किसी को फोन किया, हमने कहा भाई साहब इतने ऑक्सीजन के सिलेंडर चाहिए। खाने की जरूरत थी, राशन की जरूरत थी, फलानी चीज की जरूरत थी, दवाइयों की जरूरत थी, किसी भी चीज की जरूरत थी, किसी भी बिजनेसमैन को, किसी भी इंडस्ट्री वाले को फोन किया, हमें किसी ने मना नहीं किया। ये जो हम सब लोगों की ताकत है, आज हम कोरोना से निपटने में सफल इसलिए हुए, इसलिए नहीं कि दिल्ली सरकार ने अकेले काम किया, इसलिए कि दिल्ली के दो करोड़ लोगों ने मिलके एक परिवार की तरह काम किया, इसलिए हम लोग सफल हुए। और इस बात की मुझे खुशी है कि दिल्ली के दो करोड़ लोग अब एक परिवार की तरह बनते जा रहे हैं। हम सब लोग एक परिवार की तरह बनते जा रहे हैं। सुख में, दुख में, मुसीबत में, कुछ भी हो, त्योहार मनाना हो। आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं, अभी दिवाली आ रही है, तो दिवाली वाले दिन शाम को सात बजे मैं अपने कैबिनेट के मंत्रियों के साथ दिवाली का पूजन करूंगा। तो सात बजे का मुहूर्त निकला है, उसने बताया पौने सात से सवा सात के बीच में कभी भी कर सकते हो। तो सात बजे हम मुहूर्त करेंगे, उसका लाइव टेलीकास्ट होगा। तो मेरी आप सब लोगों से निवेदन है, अपने अपने घरों के अंदर हमारे साथ पूजन करना। उधर हम कर रहे होंगे, उसका लाइव टेलीकास्ट हो रहा होगा, आप लोग अपने अपने घर में टीवी के सामने बैठ के जब हमारे साथ पूजन करोगे, आप लोग कल्पना करके देखो, दिल्ली के दो करोड़ लोग एक साथ मिलके जब पूजन कर रहे होंगे, पूरे दिल्ली के अंदर वाइब्रेशंस किस तरह की होंगी, आप कल्पना करके देखो। गलत तो नहीं कह रहा जी?
तो सब लोग मिलके उस दिन पूजन करना। अभी मंगलवार को, दिवाली का टाइम है तो मंगलवार को मैं अयोध्या जा रहा हूं रामलला के दर्शन करने के लिए। आप सब लोगों की तरफ से भगवान रामचंद्र जी से दिल्ली के लिए, दिल्ली वालों के लिए आशीर्वाद लेने के लिए कि हमारी दिल्ली सुखी रहे, सब लोग सुखी हों, सबका परिवार सुखी हो, स्वस्थ हो, आनंद में हो, यह आशीर्वाद लेने के लिए मैं अयोध्या जा रहा हूं। और मैं उम्मीद करता हूं कि पिछले पाँच सात साल के अंदर जिस तरह से दिल्ली ने बड़ी तेजी से तरक्की की है, बहुत बड़ी बड़ी योजनाएं हमने बना रखी है, और हमारा सबसे बड़ा आइडियाज़ का मंत्री जो है वो सत्येंद्र जैन ही है। वो बिल्कुल सही कह रहा है कि उसका दिमाग, वो कहते थे ना चाचा चौधरी का दिमाग कंप्यूटर से भी तेज चलता है, हमारे सत्येंद्र जैन का दिमाग कंप्यूटर से भी तेज चलता है। सो बहुत सारी योजनाएं हैं, दिल्ली को मिलके संवारेंगे, बहुत शानदार शहर बनाएंगे, सबके सपनों का शहर बनाएंगे। आ, आप सब लोगों को एक बार फिर से अग्रसेन जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you.